आज को जो पनीर का सब्जी होने वाला इसे देखने के बाद ना जिकते लोगों पनीर का सब्जी थोड़ा सा मुस्किल लगता बनाना वो बिल्कुल असान होगा क्यूंकि आज कुछ अलग तरीके से बनाएंगे बहुत ही ठीक ग्रेवी के साथ और बहुत ही तेश्टी पनीर सब्जी बनके रेडी होगा तो चलिए देखने हैं पनीर को पनीर को अलग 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 बिश्ट देखना चाहते हैं साही पनीर, कड़ाही पनीर, मतर पनीर तो सब का विडियो अप्लोड मेरे चैनल पे आप जाके देख सकते हैं इसके लिए पहले आठी खने लेना है चाल से बूनेंगे ब्लतव यहां पर भूcket िखनें DR. तो पनीर को सौट बना सकते हैं पहले जब दूद उबालते हैं तो ऊबाल आने के लिए तो बम द्यएज यह ढंगा है तोड़ें ब्राउन होने तक और यह देखे बिल्कुल इसका कलर जो है चेंज होगा बहुत ही अच्छे सी यह भून गया है अब यहीं पर डाल देंगे अद्रक लैसुन और हरी मिर्च का कुटा हुआ दरदरा पेश्ट आपको लिए डालना है पीस लेना है अगर आप दरदरा पेश्ट डालना चाहते हैं तो दो चमच अद्रक लैसुन और हरी मिर्च का दरदरा पेश्ट डाल दीजे इस सबको अच् चोटि चिमज हल्रय पाउडर और चिμज बर कर डालना है कस्मेरी लाल मिर्द के पाउडर इसे कलरवे इस्तमाल के जाता दे तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप यहां पे जो है नॉर्मल जो लाल में चाहता है तीखा वाला डाल दीजे और यहां पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गया है और यहां पेस्ट लेसुन जो हो भी बहुत अच्छे से भून गया है तब यह जो पेस्ट हमारा गी पर डाल और मसाला बहुत अच्छे से भून नहीं लगता है जितना ही अच्छे से मसाला गुंते है उतना ही पेस्टी सब्जी हमारा बनके रेडी हो जाता है तो यह देखे इसको ढखके पका लेते हैं और यह देखे मसाला जो बहुत ही अच्छे से भून गया है और इसे आपको थो भरके गरम मसाला पर इस्तमाल करते हैं अब जाहिस से बात है कि टमाटर डालने तो नमक डालेंगे क्योंकि नमक डालने से टमाटर से पानी रिलेज होता है और मसाला को भूनने में हेल्प मिलता है तो दो बड़ी चमच आपको डालना है नमक स्वाधनुसार सबको ढखके मसाला को नहीं घूनेंगे अब हींक आपनी को बढाल लेंगे ऊटला हुआ ही पानी डालना है ठंडा पानी बिलकुल भी नहीं डालना jest तो पहले पनीर को ढल देते हैं और मसाला के साथ हलका सभोल डेते हैं ताकि मसाला जब Maisma में बेंसारकी मिक्स हो जा है ॐसरे पहला कर आप लोग मुझे इतना प्यार और सपोर्ट नहीं देते तो यहां तक पहुंचना मेरे मुस्किल ही बिल्कुल नमुम्किन था तो यह देखिए हमारा जो है पनीर मसाल एक साथ कितने अच्छे से भून गया तो आप चाहें तो यहां पर ग्रेवी वाला सब्ची बनाना चा कि आप सब्ची बनाए खाये और सबको खिलाए और कैसा लगा पनीर की सब्ची मुझे कोमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना विडियो को संद आगा तो विडियो को लाइक से और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर जाएगा प्रेंड और फैबलिक साथ भी सेयर कर और नए चैनल पर आपको दो तरह का बिलियो मिल जाता है कोकिंग और रिवियो का दोनों का लाव उठा सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके